नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आईटीआई टर्नर का क्वेश्चन पेपर। और दोस्तों हर क्वेश्चन के लिए आपको 8 से 10 सेकंड का समय भी दिया गया है। ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों समय को न गवाते हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, टूल द्वारा कार्यखंड के एक चक्कर में चली गई दूरी क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर होगा यह दूरी फीड कहलाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उत्पादन लागत से अधिक कब होती है? तो इसका सही आंसर होगा टॉलरेंस कम होने से। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पार्टिंग ऑफ करने के लिए टूल को निम्न में से किस स्थिति में सेट करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा इसको कटिंग पॉइंट के ठीक सेंटर में करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्नियर हाइट गेज निम्न में से किसका मापन करता है? तो इसका सही आंसर होगा यह ऊंचाई का मापन करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दो अलग अलग प्रकार की धातुओं को जोड़ने के लिए आप किस विधि का प्रयोग करेंगे? तो इसका सही आंसर होगा हम ब्रेजिंग विधि का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लेथ मशीन पर एक कटिंग टूल के द्वारा कैसी प्रक्रिया की जा सकती है? तो इसका सही आंसर होगा शेपिंग प्रक्रिया की जा सकती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फीड कार्य हेतु निम्न में से कौन सा कोड प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा कोड एफ प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पाइपनुमा खोखले जॉब को सपोर्ट देने के लिए निम्न में से किस सेंटर का प्रयोग करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा पाइप सेंटर का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन से प्रकार की चूड़ी साधारणतः गति को ट्रांसफर करने में प्रयोग की जाती है तथा बनाने में आसान है? तो इसका सही आंसर होगा एक्मी चूड़ी प्रयोग की जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फेस फ्लेट में कार्यखंडों को केंद्रों पर घुमाने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो इसका सही आंसर होगा डॉग कैरियर की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कॉम्बिनेशन सेट का बना ब्लेड किसका होता है?
तो इसका सही आंसर होगा स्टेनलेस स्टील का बना होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किस टेपर का कोण कम रखा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा सब होल्डिंग टेपर का कोण कम रखा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, टेपर सांकवता अंग्रेजी के किस अक्षर में व्यक्त की जाती है? तो इसका सही आंसर होगा यह अंग्रेजी के के अक्षर में व्यक्त की जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक अच्छे स्पेल्टर में निम्न में से कौन सा गुण होना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी गुण होने चाहिए। बेस मेटल की सतह पर आसानी से फैलने योग्य होना चाहिए, जोड़ के यांत्रिक गुण आवश्यकता अनुसार होने चाहिए, गलनांक आधारक धातु के गलनांक से काफी कम होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निश्चित लंबाई में दोनों व्यासों के अंतर को निम्न में से क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा टेपर कोनिसिटी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जिन कार्यखंडों की बाह्य सतह असमान हो उन्हें सपोर्ट देने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा कैट हेड के साथ स्टडी रेस्ट का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाई स्पीड स्टील के लिए हार्डनिंग तापमान क्या है? तो इसका सही आंसर होगा 1250 डिग्री सेल्सियस है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसी सतह की सतह परिष्कृति निम्न में से किस गुण को दर्शाती है? तो इसका सही आंसर होगा यह सतह के खुदरापन या चिकनापन को दर्शाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्व होल्डिंग टेपर में अधिकतम कोण कितने तक होता है? तो इसका सही आंसर होगा यह एक डिग्री तक होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सीएनसी मशीन में निम्न में से क्या उपलब्ध रहता है? तो इसका सही आंसर होगा इस मशीन में निम्न में से बॉल लीड स्क्रू उपलब्ध रहता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, खनिज तेल कौन से होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा मिट्टी का तेल खनिज तेल है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ड्राइविंग प्लेट निम्न में से किस कार्य के लिए प्रयोग की जाती है? तो इसका सही आंसर होगा दो केंद्रकों के मध्य लगी सॉफ्ट को डॉग द्वारा घुमाने के लिए की जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक स्टील के पार्ट को 730 डिग्री सेल्सियस के थोड़ा ऊपर गर्म किया जाता है, कुछ देर इसी ताप पर रखकर धीरे धीरे ठंडा किया जाता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं?
तो इसका सही आंसर होगा इस प्रक्रिया को अनिलिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वह ताप बिंदु जिस पर तेल वाष्पीकृत होता है क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर होगा यह फ्लैश पॉइंट कहलाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्नेहकों को किस प्रकार वर्गीकृत किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा इनको सभी प्रकार से वर्गीकृत किया गया है, द्रवीय, अर्धठोसीय, ठोस। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फ्लेंज एल्बो के फ्लेंज फेस करने के लिए आप निम्न में से कौन सी प्रक्रिया अपनाएंगे? तो इसका सही आंसर होगा इनमें से फेस प्लेट एवं एंगल प्लेट बांधकर उस पर एल्बो को एक फ्लेंज से पकड़कर फेस कर सकते हैं, यह प्रक्रिया अपनाएंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि लीड स्क्रू में 6 टीपीआई की चूड़ी है तथा डायल के 4 भाग किए गए हैं तो वार्म व्हील में कितने दांत होंगे? तो इसका सही आंसर होगा तो वार्म व्हील में 20 दांत होंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रीमर के द्वारा कितनी मात्रा में धातु काटी जाती है? तो इसका सही आंसर होगा 0.02 से 0.15 mm धातु काटी जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लैंपिंग के लिए लैंप में अब्रेसिव कण फंसाए जाते हैं, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा उस प्रक्रिया को चार्जिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि खराद पर कार्य करते समय शीतलक फर्श पर बिखर जाए तो क्या करना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा तो अपने आप साफ कर लेना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से किस टेपर में होल्डिंग डिवाइस की आवश्यकता होती है? तो इसका सही आंसर होगा क्विक रिलीज टेपर की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्पेल्टर क्रमशः धातुओं को जोड़ने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाला क्या है? तो इसका सही आंसर होगा यह प्रयुक्त ब्रेजिंग अलॉय है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, असमान आकार के जॉब को निम्न में से किस चक पर पकड़ते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से फोर जांच चक पर पकड़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मीट्रिक चूड़ियों का चूड़ी कोण कितना होता है?
तो इसका सही आंसर होगा 60 डिग्री होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फार्म टर्निंग शोल्डर में जहां कट की लंबाई व्यास से अधिक होती है वहां किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा वृत्ताकार फार्म टूल का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किस टेपर का कोण अधिक होता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से क्विक रिलीजिंग टेपर का कोण अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जब बेसिक साइज के एक और टॉलरेंस दी जाती है तो उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा तो उसे यूनिलेटरल टॉलरेंस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन से द्रव कटिंग टूल की आयु में वृद्धि करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ए और बी दोनों, शीतलक और स्नेहक दोनों आयु में वृद्धि करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ऊष्मा उपचार करने में एक स्टील का पार्ट क्रैक हो जाता है, इसका संभवतः निम्न में से क्या कारण है? तो इसका सही आंसर होगा इसका कारण इसे बहुत तेजी से ब्राइन में ठंडा किया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा सीएनसी मशीन का लाभ नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सीएनसी मशीन का लाभ माप के अंतर को ठीक करना कठिन होता है, यह नहीं है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्क्वायर शोल्डर बनाने का उद्देश्य निम्न में से कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा मिलने वाले पार्ट्स ठीक से शोल्डर पर मिल सकें, यह निम्न में से एक उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्नियर हाइट गेज किस अलॉय के बने होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ये एल्यूमिनियम के बने होते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कीबोर्ड का प्रयोग मुख्य रूप से किसमें किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी में किया जाता है। टूल डेटा में, मशीन की गणितीय गणना में, किसी हिस्से में परिवर्तन के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फिक्स चक्कर को निम्न में से और क्या कहते हैं?
तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से कैंड चक्कर कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, टेपर गैंग की झीलों को मशीन स्पिंडल में सीधे ही पकड़ा जाता है। जब ड्रिल में शैंक का व्यास स्पिंडल के छिद्र से छोटा हो तो आप निम्न में से कौन सी युक्ति का प्रयोग करेंगे? तो इसका सही आंसर होगा एक या उससे अधिक स्लीव का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ट्विस्ट ड्रिल का लिप क्लियरेंस कोण निम्न में से किस प्रकार का होता है? तो इसका सही आंसर होगा 89 डिग्री से 129 डिग्री। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किन अवयवों का कटिंग स्पीड पर प्रभाव नहीं पड़ता? तो इसका सही आंसर होगा कार्यखंड के व्यास का प्रभाव नहीं पड़ता। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किस टेपर की विशेषता है कि सभी नंबरों के छोटे सिरे के व्यास समान होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ब्राउन एवं शार्प टेपर की विशेषता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाई स्पीड स्टील की हार्डनिंग के पश्चात पुनः 400 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान पर गर्म करने व ठंडा करने से क्या होता है? तो इसका सही आंसर होगा गर्म व ठंडा करने से कठोरता बढ़ती है, इसे सेकेंडरी हार्डनिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिना एक्सटेंशन रोड का प्रयोग किए डेप्थ माइक्रोमीटर के द्वारा हम एक से अधिक कितनी गहराई माप सकते हैं? तो इसका सही आंसर होगा 25 mm गहराई माप सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, टॉलरेंस की दो होल बेसिस सिस्टम में उपरोक्त को पूरा कीजिए। तो इसका सही आंसर होगा इसे होल या साइज स्थिर रखा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यंत्रों की सतह की फिनिशिंग का सीधा संबंध निम्न में से किस गुण पर पड़ता है? तो इसका सही आंसर होगा यह सीधा संबंध निम्न में से सभी पर पड़ता है, घिसाव, संक्षारण, कंपन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कुछ चूड़ियों की आकृति त्रिभुजाकार होती है जिसमें एक और कोण 90 डिग्री या 85 डिग्री एवं दूसरी ओर का कोण 45 डिग्री का बनाया जाता है। ये चूड़ियां इनमें से किससे संबंधित हैं? तो इसका सही आंसर होगा ये चूड़ियां इनमें से बैट्रस चूड़ियों से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर दो अनुरूप स्केलों के अंतर पर आधारित होता है जिसमें एक डिस्क स्केल तथा दूसरी कौन सी स्केल लगी होती है?
तो इसका सही आंसर होगा दूसरी मुख्य स्केल लगी होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्नियर कैलिपर की अल्पतम माप क्या होती है? तो इसका सही आंसर होगा इसकी अल्पतम माप 0.02 mm होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्टैंडर्ड टेपर पिन में प्रयोग होने वाले टेपर को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा इनको पिन टेपर कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पीतल का टांका लगाना क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर होगा यह ब्रेजिंग कहलाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, धनात्मक शून्य त्रुटि में थिम्बल की शून्य रेखा डेटम लाइन के किस स्थिति में रहती है? तो इसका सही आंसर होगा यह डेटम लाइन के पीछे रहती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्थायी रुक्षता कितने प्रकार की होती है? तो इसका सही आंसर होगा यह दो प्रकार की होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्टील को गर्म करने पर जब कार्बन घुलकर सॉलिड सॉल्यूशन बनाता है तब उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा तब उसे ऑस्टेनाइट कहते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए ताकि आगे हमारी आने वाली वीडियो आपको इसी तरह आसानी से मिलती रहे। और दोस्तों ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।